नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ हेडलाइंस पर। बाबरी मस्जिद ढहाए जाने के मामले में सभी आरोपी बरी, अदालत ने कहा पूर्व नियोजित नहीं थी यह घटना। कृषि कानूनों का विरोध, 2 अक्टूबर से आंदोलन तेज, 26 से 27 नवंबर को दिल्ली चलो का आह्वान। कोरोना अपडेट, देश में अस्सी हजार चार सौ बहत्तर नए मामले, एक दिन में फिर से 1000 से ज्यादा मरीजों की मौत। महाराष्ट्र, कोरोना रक्षकों पर कहर जारी, अब तक 22,000 से अधिक पुलिसकर्मी संक्रमित, 40 डॉक्टरों की मौत। सीबीआई की विशेष अदालत ने 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को अयोध्या में बाबरी मस्जिद ढहाए जाने के मामले में बुधवार को बहुप्रतीक्षित फैसला सुनाते हुए सभी आरोपियों को बरी कर दिया। विशेष अदालत के न्यायाधीश एस के यादव ने अपने फैसले में कहा कि बाबरी मस्जिद ढहाए जाने की घटना पूर्व नियोजित नहीं थी, यह एक आकस्मिक घटना थी। उन्होंने यह भी कहा कि आरोपियों के खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं मिले, बल्कि आरोपियों ने उन्मादी भीड़ को रोकने की कोशिश भी की थी। अदालत द्वारा फैसला सुनाए जाने के बाद किसी अभियुक्त ने जय श्री राम का नारा भी लगाया। न्यायालय ने कहा कि सीबीआई ने इस मामले की वीडियो फुटेज की कैसेट पेश की, उनके दृश्य स्पष्ट नहीं थे और न ही उन कैसेट्स को सील किया गया। घटना की तस्वीरों के निगेटिव भी अदालत में पेश नहीं किए गए। अदालत ने कहा कि 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को दोपहर 12 बजे तक सब कुछ ठीक था, मगर उसके बाद विवादित ढांचा के पीछे से पथराव शुरू हुआ। विश्व हिंदू परिषद नेता ashok singhal विवादित ढांचे को सुरक्षित रखना चाहते थे, क्योंकि ढांचे में रामलला की मूर्तियां रखी थी। उन्होंने उन्हें रोकने की कोशिश भी की थी और कार सेवकों के दोनों हाथ व्यस्त रखने के लिए जल और फूल लाने को भी कहा था। अखिल भारतीय किसान संघर्ष समिति यानी ए आई के एस सी सी ने देश भर के किसानों, कृषि मजदूरों व आमजनों को 25 सितंबर के ऐतिहासिक भारत बंद व प्रतिरोध कार्यक्रमों की सफलता के लिए बधाई देते हुए आगे की लड़ाई का आह्वान किया। ए आई के एस सी सी ने दिल्ली के प्रेस क्लब में एक प्रेस वार्ता में ही कहा कि इतिहास में पहली बार देश भर के किसानों ने केंद्रीय कानून पारित होने के 5 दिन के अंदर ऐसा विरोध आयोजित किया। यह तत्कालीन विरोध किसानों के जीवन व जीविका पर हो रहे आघात के विरुद्ध किसानों के गुस्से की झलक 20 राज्यों में प्रदर्शित हुई। ए आई के एस सी सी से संबद्ध संगठनों ने चक्का जाम धरना तथा कानून की प्रतियां जलाकर 10,000 से ज्यादा स्थानों पर करीब 1.5 करोड़ किसानों की भागीदारी कराई, जहां केंद्र सरकार एक गलत धारणा प्रस्तुत कर इस विरोध को केवल उत्तर भारत में केंद्रित दर्शाने के प्रयास में है। इस बंद व विरोध के अखिल भारतीय चरित्र का असर दक्षिण के प्रांत तमिलनाडु में भी दिखा, जिसमें 300 से अधिक स्थानों पर 35,000 से ज्यादा किसान सड़कों पर उतरे और राज्य की भाजपा की मित्र सरकार ने 11,000 से ज्यादा को गिरफ्तार किया।
अन्य कई संगठनों व असंगठित किसानों द्वारा भी बंद में भाग लेने की खबर आई है। इस बंद ने स्पष्ट रूप से दिखा दिया कि देश के किसानों ने केंद्र सरकार के इन तीन काले कानूनों को नकार दिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज 30 सितंबर सुबह 8 बजे जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के अस्सी नए मामले दर्ज किए गए हैं। हालाँकि इस बीच कोरोना से पीड़ित छियासी मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है, लेकिन कोरोना ने एक दिन में एक हजार एक सौ उन्यासी मरीजों की जान भी ली है। अगर हम सितंबर माह में कोरोना के प्रसार की स्थिति देखें तो सितंबर माह में रोजाना औसतन कोरोना के छियासी हजार आठ सौ सत्रह नए मामले सामने आए हैं और रोजाना एक हजार एक सौ मरीजों की मौत हुई है। हालाँकि रोजाना औसतन अस्सी हजार चार सौ चौंतीस मरीजों को ठीक भी किया गया है। देश भर में अब कोरोना के मामलों की कुल संख्या बासठ लाख पच्चीस हजार सात सौ तिरसठ हो गई है, जिनमें से अब तक संतानवे हजार चार सौ संतानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में जीरो दशमलव तीन एक फीसदी की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट तिरासी दशमलव तीन दो फीसदी हो गया है, यानी कुल संक्रमित मरीजों में से अब तक इक्यावन लाख सतासी हजार आठ सौ पच्चीस मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है। इसी के साथ देश में अब सक्रिय मामलों की संख्या घटकर नौ लाख चालीस हजार चार सौ इकतालीस हो गई है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक सात करोड़ इकतालीस लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से दस लाख छियासी हजार छह सौ अट्ठासी सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। महाराष्ट्र में कोरोना रक्षकों पर संक्रमण का कहर इस हद तक टूटा है कि यहां अब तक बाईस हजार से अधिक पुलिसकर्मी बीमार हुए हैं और करीब 40 डॉक्टरों की मौत हो चुकी है। वहीं राज्य में कोरोना से मरने वाले पुलिसकर्मियों की संख्या 250 के करीब पहुंच चुकी है। यह खुलासा राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी आंकड़ों में हुआ है। इसके साथ ही यह आशंका भी जाहिर की जा रही है कि वर्ष 2020 के अंत तक राज्य में कोरोना से होने वाली मौतों की तादाद एक लाख के पार हो जाएगी। बता दें कि महाराष्ट्र में बीती 23 माह से अब तक करीब 14 लाख व्यक्ति कोरोना संक्रमित हुए हैं। इनमें से पैंतीस हजार से अधिक मरीजों ने दम तोड़ चुके हैं। मरने वाले कुल मरीजों में 8000 से अधिक अकेले राजधानी मुंबई के हैं। इसके बाद 5000 से अधिक मरीजों की मौत के साथ पुणे दूसरे और 4000 से अधिक मरीजों की मौत के साथ ठाणे तीसरे स्थान पर है। दूसरी तरफ एक चिंताजनक तथ्य यह है कि राज्य के पुलिसकर्मियों में कोरोना संक्रमण की दर बहुत तीव्र होती जा रही है। राज्य के वरिष्ठ अधिकारियों की माने तो यहाँ 23 मार्च के बाद से अब तक पुलिस बल की बड़ी संख्या कोरोनाग्रस्त हो चुकी है और यही सिलसिला चलता रहा तो आने वाले एक से दो महीनों में पुलिस बल की कुल संख्या का 10 से 15 प्रतिशत हिस्सा कोरोना से संक्रमित हो सकता है।
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।